So hey guys this is boy Aman Dhattarwal. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सात एप्लीकेशंस के बारे में जो कि एज अ स्टूडेंट आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल हो सकते हैं। अब पिछले मेरे खुद के सात सालों में, जब चाहे मैं ट्वेल्थ क्लास के अंदर था या कॉलेज के दौरान या उसके बाद, कौन कौन से ऐसे ऐप्स रहे हैं यार जिन्होंने लाइफ चेंजिंग वैल्यू ऐड करी है, और काफ़ी सारे ऐसे भी ऐप्स रहे हैं जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा समय बर्बाद कर दिया। तो जनाब शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में मैं सिर्फ ये नहीं बताने की कोशिश करूंगा कि क्या-क्या आपको हेल्प करेगा, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या-क्या नहीं करना है। कभी-कभी वो ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो शुरुआत करते हैं इसी के साथ। पहला जो डोमेन होता है वो होता है Productivity. हम काफ़ी बार यार इधर उधर सर्च करते हैं कि यार टाइम टेबल बनाने के लिए कोई बेहतरीन ऐप मिल जाए, या मेरी टू डू लिस्ट है इसको चेक करने के लिए, मेरा दिन भर का Schedule है, सबसे पहले मैं ये करूँगा, फिर ये करूँगा, फिर ये करूँगा, फिर ये करूँगा, इसको ट्रैक करने के लिए कोई अच्छा सा ऐप हो। हम दो चार ऑप्शन ट्रैक ट्राई भी करते हैं, पर मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये रहा है, और इसको आप नोट करें, जीवन में स्पेशली एज अ स्टूडेंट जब भी सिर्फ आपको अपने आप को मैनेज करना है, सिर्फ पर्सनल को, टीम को नहीं, अपने आप को मैनेज करना है, तो सबसे अच्छा टाइम टेबल पेन और कॉपी से बनेगा। मैंने जितने भी ऐप्स इस्तेमाल किए, ऐसे नहीं वो ख़राब हैं, पर होता क्या है, आप उन्हें दो दिन, पाँच दिन, छः दिन फॉलो कर लोगे, उसके बाद एक महीने बाद आपको याद ही नहीं रहेगा मैंने ये ऐप भी डाउनलोड किया था क्या। तो मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स के साथ मैंने यही होते हुए देखा है, प्रोडक्टिव ऐप के हम जाते हैं पर उसके बाद एक महीने के बाद वो ट्रैक हो नहीं पाता है। तो एक पन्ने के ऊपर जो आपके पास फ्रीडम होती है उस पेन से कभी एरो बनाने की, या फिर बस पॉइंट्स पॉइंट्स पॉइंट्स, आज मेरे को ये छह काम इंपॉर्टेंट करने हैं, या अपना Schedule बनाने की, या उसमें एकदम से काट पीट करके अमेंडमेंट करने की, ये फ्रीडम यार आपको कोई ऐप नहीं देता। और हमारा उद्देश्य ये होना चाहिए कि एज अ स्टूडेंट यार आज के दिन हमारा फोकस स्पैन बहुत कम होता जा रहा है, राइट। हम लो भी वीडियो भी लंबा हुआ तो, लेक्चर भी लंबा हुआ तो उसको देखने में हमारा मन उठता है। तो ऐसे में यार हमें नया बहाना नहीं चाहिए कि हम बार बार उस ऐप को खोलें, फ़ोन को खोलें, पता चला उस ऐप के बहाने हम दो फालतू ऐप और खोल रहे हैं जिससे हमारा फोकस स्पैन कम हो रहा है। आ, तो दूसरी चीज़ के ऊपर आते हैं, विच इज़ नोशन. नोशन एक ऐसी एप्लीकेशन है यार आ, जो कि मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ किस चीज़ के लिए, नोट मेकिंग के लिए। अब काफ़ी सारे लोग हैं जो नोशन को इस्तेमाल करते हैं ट्रैकर के लिए कि यार इसमें हम अपना Schedule ट्रैक करेंगे, फलाना चीज़ ट्रैक करेंगे। फिर से मैं वही बोलूँगा, आप Productivity के लिए अगर सिर्फ पर्सनल को मैनेज करना है तो कोई भी मेरे को ऐप या सॉल्यूशन सस्टेनेबल नहीं लगा। अगर आपको कुछ Notes बनाने हैं, आपने आज मान लो, और ये Notes यार ये फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स हैं, इन सब के Notes नहीं बनेंगे नोशन के ऊपर। आप कोई किताब पढ़ रहे हो, आप भगवद गीता पढ़ रहे हो, या फिर आप कोई और सेल्फ ग्रोथ बुक पढ़ रहे हो, आपने कोई ऑटोबायोग्राफी पढ़ी, आपने कोई अच्छी पॉडकास्ट देखी जिसमें से तीन चीज़ें निकली, आपने कोई टेड टॉक देखी, आपने ये वीडियो देखा, कोई भी वीडियो देखा, आपको जहाँ से भी कुछ अच्छा मिला, आप उस पर्सनल Notes आप बनाना चाहते हो, उसे आज नहीं, हो सकता है आप तीन साल बाद, सात साल बाद भी यूज़ करो, तो वहाँ पे नोशन एक फ्री सॉफ्टवेयर है जिसे आप जाके यूज़ कर सकते हो। मैं कोई पेड प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ये एक ऐसा ऐप है जो कि मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे ऐप्स आज हम डिस्कस कर रहे होंगे। तीसरा अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो कि मान लो कॉलेज के अंदर आ गए और अब एक टीम को मैनेज कर रहा है फॉर सम रीजन, या फिर आप एक छोटा स्टार्टअप इंक्यूबेटर अपने कॉलेज में चला रहे हो, या आप एक इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हो जिसमें एक टीम है जिसको आपको Schedule देना है, बहुत सारे लोग हैं जिनका टाइम टेबल बनाना है, उस पर्टिकुलर केस में एक ऐप जिसने सबसे ज्यादा यार मुझे वैल्यू दी है वो है गूगल शीट्स। एक जमाने में माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वो काम किया करता था, पर आज के दिन गूगल शीट्स में एक एडिशनल बेनिफिट हमें यह मिल जाता है कि शेयरिंग का ऑप्शन होता है ऊपर। तो मान लो मैंने एक Schedule बनाया और मुझे चार लोगों के साथ शेयर करना है, तो मैं उनकी ईमेल आईडी शेयर में डालूंगा और उन्हें या तो एडिटर या व्यूअर एक्सेस दे दूंगा। तो इस तरह की चीजें आज के दिन में हमारी कंपनी में जितने भी ऑपरेशंस होते हैं, शायद मैं एक भी दिन इमेजिन नहीं कर पाऊंगा कि अगर गूगल शीट नहीं हुई तो मुझे नहीं पता कैसे चीजें चल रही होंगी, कौन क्या काम कर रहा होगा, किसने क्या किया, ट्रैकर्स, डीटीआर्स, केपीआई, सब के सब एक्सेल शीट के ऊपर या गूगल शीट के ऊपर ही हम मेंटेन करते हैं। सबसे ज़्यादा अंडररेटेड होता है ये। स्कूल का बच्चा तो ज़ीरो वैल्यू देते हैं, हम भी इसे ज़ीरो वैल्यू ऐसी गंदी शक्लों से देखते थे, क्या ये खाने खाने से बन गए हैं इसके अंदर। और कॉलेज में भी हम ऐसे ही देखते हैं, क्या ये फालतू सी चीज़ है, क्यों? क्योंकि तब तक खुद को ही पर्सनल मैनेज करना होता है, तो वो पन्ने में सारे टाइम टेबल बन जाते हैं। जैसे ही आप थोड़ा सा प्रोफेशनल लाइफ की तरफ जाओगे या कुछ टीम वर्क कर रहे हो, तो जनाब वहां पे ये आपका लाइफ सेवर एप्लीकेशन बन के आएगी। बात है नेक्स्ट के ऊपर। आज के इस समय को डिजिटल एरा के साथ साथ इंफॉर्मेशन एरा भी बोला जाता है, जहां पे बहुत सारी आपको नॉलेज इजीली एक्सेसिबल है। अब हमें भी यार हमारे स्कूल की पढ़ाई करनी होती है, कॉलेज की पढ़ाई करनी होती है, कॉम्पिटिशन एग्जाम की पढ़ाई करनी होती है, मल्टीपल चीज़ें हैं। तो इन्हीं सभी को करने के लिए आज के दिन यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म निकल के आया है जहाँ पे काफ़ी सारे क्रिएटर्स, टीचर्स, एजुकेटर्स सब बन के बना बहुत प्यारा प्यारा कंटेंट लेकर आ रहे हैं। तो मैं जब अपने कॉलेज के अंदर था तो मेरे कॉलेज के काफ़ी सारे सेमेस्टर एग्जाम की पढ़ाई यहीं से हुई, और आज के दिन जितने नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ के क्लास के बच्चे वो भी यहीं से। बस आपको मैं एक इंटरनल छोटा सा टिप देना चाहूँगा जो मैंने एनालाइज किया खुद एज अ सात साल बच्चों को पढ़ाते हुए, कि जब हम यूट्यूब पे एनालिटिक्स देते हैं तो लाखों बच्चे एक लेक्चर को देखते हैं, पर सिर्फ कुछ हज़ारों बच्चे होते हैं जो कि उसको पूरा सही फ़ायदा उठा पाते हैं, क्योंकि शायद आज भी हम इंडिया में या कहीं पे भी शायद फ्री को वैल्यू नहीं करते हैं। या हमारे खुद के पर्सनल एनालिटिक्स हैं कि यार लाखों ने वीडियो खोला तो था, पर कितने बच्चे हैं जो कि यार एंड तक शायद देख रहे होंगे, तो वो कुछ हज़ारों की मात्रा में ही निकलेंगे। सभी लोग अभी भी उस फ्री चीज़ का फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं। अब एजुकेशन में ही काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें अपनी क्लासेस स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में चाहिए, ऐड वगैरह बीच में नहीं चाहिए होते हैं। तो ऐसे में कुछ एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बहुत बड़ी आपकी कम्युनिटी वगैरह बन रखी है, इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स हो गए, जैसे कि चाहे डिजिटल मार्केटिंग हो गया, वीडियो एडिटिंग, एनिमेशन या आपकी पर्सनल बेस्ड कुछ स्किल्स हो गई, इनके ऊपर लोगों ने क्लासेस डाल रखे हैं। और कॉलेज में स्पेशली जब बच्चा बड़ा होता है तो उसे ये एक दिक्कत और होती है कि मैं कौन सी चीज़ करूँ। तो ऐसे में आपको इनफाइनाइट लाइब्रेरी की एक्सेस वगैरह मिल जाए साल भर के लिए, वो भी मात्र अठारह सौ रुपये में, डेढ़ सौ रुपये प्रति महीना। आज मेरी मम्मी का बर्थडे है तो हमने मम्मी के लिए खाना वाना, कुछ केक वेक, कुछ घर वालों के लिए खाना मंगाया, तो वो भी महंगा पड़ जाता है। तो हाँ भाई, इस तरह की अच्छी चीज़ें हो रखी हैं। और सोने पे सुहागा ये है कि हम इसे खुद इस्तेमाल करते हैं इस को Skillshare को। और जो भी पहले हमारे हज़ार व्यूअर्स होंगे, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी है, उन सबको एक मंथ का free trial मिलेगा। वैसे भी डेढ़ सौ रुपये पर महीना था, पर आपको free trial मिल रहा होगा, तो जाओ ज़िंदगी में ऐश करो। नेक्स्ट जो चीज़ है वो एक एप्लीकेशन नहीं है, वो एक सेटिंग है जो कि आप मोबाइल में जाकर ट्वीक कर सकते हो, जिससे कि आपकी फ़ोन से डिस्ट्रैक्शन कम हो जाएगी जनाब। ये मैंने एक वीडियो में पहले भी बताया था, जिसको बोलते हैं Grayscale सेटिंग। इससे आपका जो फ़ोन है रंग बिरंगा, वो काला ब्लैक एंड व्हाइट दिखने लग जाता है। तो जो स्टिमुलेशन दिमाग में डोपामिन पहले ज़्यादा ज़्यादा रिलीज हो रहा था उस रंग बिरंगे को देख के, वो कम होता है। तो लेस स्टिमुलेटेड आपका माइंड रहता है, तो फोकस बढ़ता है। फोकस बढ़ता है तो ज़्यादा बेहतरीन आइडियाज़ आते हैं, ज़्यादा बेहतरीन आइडिया आते हैं तो बेहतर डिसीजन बना ले पाते हैं, बेहतर डिसीजन से बेहतर ज़िंदगी बना पाते हैं। तो उस Grayscale सेटिंग को आप जनाब इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो Grayscale की सेटिंग्स हैं ये Android में अलग होती है, आईओएस में अलग होती है। तो इनकी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जनाब जो स्टेप्स हैं वो देने की कोशिश करूंगा, वहां पे आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो। नेक्स्ट के ऊपर आते हैं। अब हर एक व्यक्ति यार, आप में से कुछ होंगे जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कुछ हैं जो जेई नीट की तैयारी कर रहे हैं, कुछ हैं जो बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं, कुछ बच्चे होंगे जो कि किसी और रिस्पेक्टिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। अब हर एक बच्चा यूजुअली किसी ना किसी पेड सब्सक्रिप्शन में जाता है। अब जब वो पेड सब्सक्रिप्शन में जाता है तो उस ऐप के अंदर उसको Notes मिलते हैं, उसको लेक्चर्स मिलते हैं, और वो एक डेडिकेटेड एप्लीकेशन होती है जहां पे इधर उधर की नॉनसेंस नहीं मिलेगी, ना आपको ऐड मिलेंगे, ना आपको कॉमेडी मिलेगी, ना आपको मूवीज मिलेंगी, ना आपको म्यूजिक मिलेगा। वो एक डेडिकेटेड ऐप होता है। तो वो एक और एप्लीकेशन है, हर बच्चे के लिए अलग होगा, यूपीएससी के लिए अलग ऐप होगा, जेई के लिए अलग होगा, नीट के लिए अलग होगा, कि सबके लिए अलग अलग है, हर बच्चा एक एक पे जाता है। तो वो एक आपके लिए मस्ट ऐप हो जाता है जहां पे आपके सारे रिसोर्सेज एक जगह एक्यूमुलेटेड होते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ऑडियो बुक्स। इनके साथ यार काफ़ी पुराना संबंध है मेरा। जब मैं अपने कॉलेज के फर्स्ट सेकंड ईयर में था तो काफ़ी बार ऐसे मौके होते हैं जब आप बुक पढ़ नहीं पाते, आप मेट्रो के अंदर ट्रैवल कर रहे हो, आप कॉलेज के अंदर वॉक कर रहे हो, आप कहीं हो जहाँ पे किताब नहीं खुल सकती, तो कानों में आपका ऑडियो बुक चलती रहती है और हमें लगता है कि यस मैंने कुछ नई चीज़ें सीखी, जो कि अच्छी बात भी है। पर धीरे धीरे समय के साथ मैंने रियलाइज़ किया यार किताब तो पढ़ ली पर कुछ याद ही नहीं रहता, सात दिन बाद एक महीने बाद भूल जाते क्योंकि कुछ मार्क नहीं किया, रिवाइज कैसे करें, हर चीज़ को दोबारा देखना पड़ता है वरना भूल जाते हैं। तो फिर इवेंचुअली यार मैं वापस इन ट्रेडिशनल बुक रीडिंग के ऊपर आया, क्योंकि अब यहाँ पे आप जो पढ़ते हो, एक तो कंप्लीट किसी भी किताब को नहीं पढ़ना होता, आपको दो चैप्टर अच्छे लग रहे हैं, बीस पन्ने पचास पन्ने जितने अच्छे लग रहे हैं उतना आपको पढ़ो और उसमें अंडरलाइन चीज़ें कर लो। और अगर आपको कोई चीज़ बहुत ही अच्छी लगती है तो जैसे मैंने नोशन में बताया, उस नोशन ऐप के अंदर आप वो चीज़ें डाल सकते हो या फिर अपनी किताब के अंदर ही आप अंडरलाइन वगैरह सारी चीज़ें कर सकते हो। अब इसमें यार एक चीज़ का ध्यान आप ज़रूर रखें, बुक जो ट्रेडिशनल है, हाँ शुरुआत में बहुत ज़्यादा आपको यार रेजिस्टेंस आएगा कि यार मैं नहीं पढ़ना चाहता, क्योंकि मे बी शायद इंग्लिश पढ़ने में आपको स्लो फील हो रहा है कि यार ऑडियो बुक जल्दी निकलती है, पढ़ने में टाइम ज़्यादा लगता है, या फिर कुछ शब्दों का मीनिंग नहीं समझ में आ पाता है। पर अगर आपने दो तीन महीने भी उन किताबों को पढ़ लिया, आपके पास एक बहुत मैजिकल, मैं कहूँगा वरदान टाइप मिल जाएगा, जो कि है कि आपकी बुक रीडिंग बहुत फास्ट हो जाएगी। अगर आपकी बुक रीडिंग आपने कॉलेज या स्कूल के दौरान फास्ट कर ली अपने स्पेयर टाइम के अंदर, जनाब अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हो, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। मेरे घर में भी अगर कोई एस्पिरेंट है या जितने भी आप इंटरव्यूज़ देखेंगे उसके अंदर मैंने ये देखा है वो सब के सब बहुत अच्छे बुक रीडर्स होते हैं। उनको अगर आप एक किताब दोगे वो उनकी रीडिंग बहुत फास्ट होती है, और वो रीडिंग फास्ट तब होती है जब उसकी प्रैक्टिस हो, और ये किताबें वही प्रैक्टिस का आपका तरीका बनते हैं। शायद ही कोई गवर्नमेंट एग्जाम होगा जिसके अंदर इंग्लिश ना पूछी जाती हो, चाहे कहीं पे वो वर्ड मीनिंग्स के माध्यम से, कहीं पे ग्रामर के माध्यम से, तो कहीं आपको बड़े-बड़े एसेज लिखने हैं। और अगर आपकी बुक रीडिंग अच्छी है तो जनाब इंग्लिश सब्जेक्ट में तो एटलीस्ट आप अच्छा परफॉर्म कर पाते हो, या फिर एक एज होता है जब आप तैयारी करते हो तो आपको उतना टाइम नहीं लगता है, या फिर आप अपनी बुक्स पढ़ रहे होते हो तो जनाब वो फास्ट कर लेते हो, ठीक है। कुछ काफ़ी लोग हैं अपने रीजनल लैंग्वेजेस में देते हैं, पर मान लो अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज को टारगेट कर रहे हो तो जनाब उधर ये बुक्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। पहले दो तीन महीने बहुत एक रेजिस्टेंस रहेगा, ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। बिल्कुल पढ़ना यार किसी को अच्छा थोड़ा नहीं लगता है किताबें, ऑडियो बुक्स कितनी ईजी लगती हैं। पर ये क्या है कि यार इस किताब को आपने आज पढ़ा, हो सकता है तीन महीने बाद आप दोबारा खोल लो इसको क्योंकि आपको नीड पड़े, या दो साल बाद आप वापस खोल लो और आपको वो मार्क करी हुई चीज़ें दिखेंगी, और उस टाइम एक अच्छी बात, अरे यार मैंने पढ़ी थी, यहाँ याद आ रही है, और आपकी बुक रीडिंग भी फास्ट हो गई। ये सबसे बड़ा वरदान होगा। इनफैक्ट ये तो सिर्फ रीडिंग है, इफ़ पॉसिबल आप अपनी हमेशा राइटिंग भी अच्छी रखना, क्योंकि आगे सिर्फ यूपीएससी एस्पिरेंट्स नहीं, अगर आपको अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी कहीं प्राइवेट जॉब में जाते हो तो आपको बहुत सारे ईमेल्स लिखने पड़ेंगे अपने कलीग्स को, अपने सीनियर्स को, अपने जूनियर्स को, और आप कितने अच्छे से अपना मैसेज डिलीवर कर पाते हो सिर्फ ईमेल के ऊपर नहीं। आप अगर किसी को व्हाट्सएप पे भी प्रोफेशनली अप्रोच करते हो तो आप क्या लिख रहे हो, अगर फोन आप मिस कर गया, मैसेज आप मिस कर गए, या किसी को फर्स्ट टाइम अप्रोच कर रहे हो, क्या लिखना चाहिए, कैसे लिखना चाहिए, क्या मेरी लैंग्वेज ठीक है, क्या मेरे ग्रामर ठीक है, तो वहां पे ये बहुत एक ऐसा इनविजिबल हैंड है जो दिखता नहीं है कि फ़ायदा होगा, पर आप बहुत सारा कर लेते हो तो बहुत बेनिफिट मिलता है। तो यहाँ मैं फिर से बोलूँगा, ऑडियो बुक पढ़ें, जो भी आप चाहें, कुछ पेड हैं कुछ फ्री हैं, जैसा आपको ठीक लगे पढ़ सकते हैं आप, पर ट्रेडिशनल बुक्स को ज़रूर साथ में फॉलो करें। खुद का अगर Schedule आप बना रहे हो, सिर्फ खुद को मैनेज कर रहे हो, तो Productivity ऐप्स हैं और बहुत शानदार ऐप हैं, बस मुझे काफ़ी जगह बच्चों के साथ सस्टेनेबल नहीं लगे, तो उधर पेन कॉपी में आपका सबसे बेनिफिट होगा। अगर ग्रुप में आपको टास्क Schedule करना है जिसमें चार पांच लोगों का Schedule, कॉम्प्लेक्स Schedule टास्क हो रहा है, गूगल शीट्स बेस्ट है। पर्सनल Notes आपको बनाने हैं, नोशन आपका बेस्ट है। अगर आपको एजुकेशन बेस्ड आपको चीजें पढ़नी है तो यूट्यूब आपका बेस्ट है। आपको स्किल बेस्ड जैसी चीजें करनी है तो Skillshare पे आप जा सकते हो। सिमिलरली अगर आपको अपना स्टिमुलेशन डाउन लेके आना है तो Grayscale सेटिंग यूज कर सकते हो और अपनी ब्लैक एंड व्हाइट स्क्रीन इस्तेमाल कर सकते हो। ये कुछ यार महत्वपूर्ण तरीके हैं जिनके माध्यम से मुझे लगा ये कुछ ऐप्स हैं जो कि आपको बेनिफिट कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे थे यार, जैसे मैं एक मनी कंट्रोल ऐप करके होते हैं कि आपने कितना पैसा कमाया, कितना आपने खर्च किया, हर हफ्ते का हर दिन का आप ट्रैक करते हो। पर फिर मैं सोचा काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने शायद अभी अर्निंग स्टार्ट नहीं करी होगी, वरना मनी मैनेजमेंट के लिए चाहे फ्री हो या पेड हो, ये आपको ज़रूर इस्तेमाल करने चाहिए। आप कॉलेज के अंदर हो तो खाता बुक जैसे ऐप हो गए, किस दोस्त को कितने पैसे दिए कितने नहीं दिए।
पर फिर दोबारा याद आया यार, यार बच्चों पे इतने पैसे नहीं होते कि वो अपने दोस्तों को ज़्यादा इधर उधर देंगे। पर फिर भी चलो मैंने लास्ट में कुछ चीज़ें मेंशन आप लोगों के लिए जनाब कर दी हैं, राइट। और शायद एंड में एक अलार्म क्लॉक को हमें नहीं भूलना चाहिए था, जो कि हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करती है सुबह सुबह। पर चलो स्कूल में होते हैं तो मम्मी हमारी अलार्म क्लॉक होती है, कॉलेज में आके हमारी मोबाइल हमारा अलार्म क्लॉक होता है। तो इसी के साथ आज का ये जो सेशन है जनाब मैं समाप्त करना चाहूँगा। आई होप जो भी मेरा छोटा बहुत पर्सनल एक्सपीरियंस था उससे मैं हेल्प कर पाया हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर बताएं, और अगर और कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताएं। तब तक के लिए all the very best, love you all, take care, see ya, bye bye.